तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती दोस्तों आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में लेके आए Class 10th के Science के V. V. I objective question part 1। दोस्तों आप भी Class 10th का एग्जाम 2021 में देने वाले हैं और अच्छी तैयारी करना चाहते हैं, अच्छे से अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहे। दोस्तों जितने भी प्रश्न हैं, यह प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप अच्छे से याद कर लेते हैं तो आप बोर्ड एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक बने रहे। सो नमस्कार, मेरा नाम सोनू, आप देख रहे हैं Education by guptaji YouTube channel. Channel पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ले ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ ही फेसबुक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट जो 2021 में देने वाला है Class 10 का एग्जाम वो भी अच्छे तैयारी कर सके, अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सके। तो चलिए दोस्तों इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जितने भी प्रश्न है, यह प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो आप इसे अच्छे से देख लिए, अच्छे से याद कर लिए ताकि आप 2021 में होने वाले बोर्ड एग्जाम में आप अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सके। तो दोस्तों यहाँ पे प्रथम प्रश्न की बात करें तो प्रथम प्रश्न है, उत्तल लेंस के सामने वस्तु कहाँ रखने पर प्रतिबिंब वस्तु के बराबर आकार का बनेगा। यहाँ पे प्रश्न है, उत्तल लेंस के सामने वस्तु कहाँ रखने पर प्रतिबिंब वस्तु के बराबर आकार का बनेगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 2 एफ पर। तो दोस्तों आपको याद करें कि उत्तल लेंस के सामने वस्तु कहाँ रखने पर प्रतिबिंब वस्तु के बराबर आकार का बनेगा, तो 2 एफ पर, ठीक है। तो आपको याद रखना है 2 एफ पर, ठीक है। अगले प्रश्न है यहाँ पे 2 नंबर। दोस्तों 2 नंबर प्रश्न है कि लेंस की शक्ति की इकाई क्या होती है, लेंस की शक्ति की इकाई क्या होती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, डायोप्टर। तो दोस्तों आपको याद रखेंगे लेंस की शक्ति की इकाई होता है डायोप्टर, ठीक है। दोस्तों यह प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो आप इसे अच्छे से याद कर लिए, यह पिछले कई वर्ष से यह सभी प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। तो लेंस की शक्ति की इकाई क्या होती है, तो डायोप्टर होता है, ठीक है। दो का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न की बात करें तो अगले प्रश्न यहाँ पे 3 नंबर। दोस्तों 3 नंबर प्रश्न है कि किस लेंस को अभिसारी लेंस भी कहते हैं, किस लेंस को अभिसारी लेंस भी कहते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उत्तल लेंस। तो दोस्तों आपको याद है कि किस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं, तो उत्तल लेंस को। और दोस्तों आपको एग्जाम में पूछ दिया जाएगा कि उत्तल लेंस को कौन सा लेंस कहते हैं, तो दोस्तों उसका उल्टा कर दीजिएगा आप, अभिसारी लेंस हो जाएगा, ठीक है। तो आपको इतना बात याद रखना है क्योंकि यह प्रश्न देख सकते हैं स्क्रीन पे कि 2014-2015 में यह सभी प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करें तो अगले प्रश्न यहाँ पे 4 नंबर। दोस्तों 4 नंबर प्रश्न है कि उत्तल दर्पण का उपयोग होता है, उत्तल दर्पण का उपयोग होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वाहन के साइड मिरर के रूप में। दोस्तों आपको याद है कि उत्तल दर्पण का उपयोग होता है वाहन के साइड मिरर के रूप में। जैसे मैं हम आपको मान लें मोटरसाइकिल, तो मोटरसाइकिल के साइड मिरर में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है वाहन के साइड मिरर के रूप में। दोस्तों यह प्रश्न 2014 में पूछे गए हैं, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करिए तो अगले प्रश्न यहाँ पे 5 नंबर। दोस्तों 5 नंबर प्रश्न है कि किसी उत्तल लेंस द्वारा वस्तु का अभिसारी एवं आवर्ती प्रतिबिंब बनाने हेतु वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए? किसी उत्तल लेंस द्वारा वस्तु का आभासी एवं आवर्ती प्रतिबिंब बनाने हेतु वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे दिया है एफ वन तथा प्रकाशीय केंद्र ओ के बीच, ठीक है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि किसी उत्तल लेंस द्वारा वस्तु का आभासी एवं आवर्धित प्रतिबिंब बनाने हेतु वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए? तो एफ वन तथा प्रकाशीय केंद्र ओ के बीच, ठीक है। तो आपको इतना याद करना। दोस्तों यह प्रश्न 2014 में पूछे गए हैं, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करिए तो अगले प्रश्न यहाँ देख सकते हैं स्क्रीन पे, यह प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है, यह भी प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो आप इसे भी याद कर लेते हैं तो आपको एक नंबर मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं लेंस का छूत, लेंस का सूत्र होता है, ठीक है, लेंस का सूत्र होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। वन बटा भी माइनस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ, ठीक है। तो आपको याद करें कि लेंस का सूत्र होता है वन बटा भी माइनस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ, ठीक है। आपको यहाँ पे देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया है, तो आप सही से ध्यान से पहले से दो बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो अभी जाके एग्जाम में आप इसको गोला करिएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाइएगा क्योंकि चार ऑप्शन दिया, इसमें से आपको ध्यान से देखना हुआ कि इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। अगली प्रश्न की बात करी तो अगली प्रश्न यहाँ पे सात नंबर, सरल सूक्ष्मदर्शी में किस प्रकार का लेंस कार्य करता है? सरल सूक्ष्मदर्शी में किस प्रकार का लेंस कार्य करता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तल लेंस। तो दोस्तों आपको याद रखेंगे सरल सूक्ष्मदर्शी में किस प्रकार का लेंस कार्य करता है? तो उत्तल लेंस। दोस्तों यह प्रश्न 2012 में पूछे गए हैं, तो आपको याद रखना है कि सरल सूक्ष्मदर्शी में किस प्रकार का लेंस कार्य करता है तो उत्तल लेंस, ठीक है। अगली प्रश्न की बात करी तो अगली प्रश्न यहाँ पे आठ नंबर। दोस्तों आठ नंबर प्रश्न है कि दो मीटर फोकल स्तर वाले उत्तल लेंस की क्षमता ज्ञात करिए। टू मीटर फोकल स्तर वाले उत्तल लेंस की क्षमता ज्ञात करिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे दिया है प्लस जीरो पॉइंट पाँच डी, ठीक है, मतलब डी मतलब होता है डायोप्टर, डायोप्टर को सूचित करते हैं हम डी से, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना होगा, ठीक है। यह प्रश्न 2012 में पूछे गए हैं। दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पे नौ नंबर प्रश्न है, किसी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है तो उसकी वक्रता त्रिज्या क्या होगी? यहाँ पे प्रश्न कह रहा है कि किसी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है तो उसकी वक्रता त्रिज्या क्या हो क्या होती होगी, ठीक है। तो दोस्तों इसका तो।
पहले आपको सूत्र याद रखना है, सूत्र के याद रख लीजिए, याद कर लीजिए, ताकि आप इसे में यह भी प्रश्न बार बार एक नंबर में यह प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। और हो सकता है तो आपको दो नंबर में भी यह प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आपको सूत्र याद करना है, उस पर बैठा को आपको इसका आंसर निकाल देना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पाँच सेंटीमीटर। दोस्तों आपको याद है किसी गोली दर्पण की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है तो उसकी वक्ता त्रिज्या क्या होगी, तो पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। अगली प्रश्न की बात करिए तो अगली प्रश्न आप ही देख सकते हैं स्क्रीन पे दस नंबर। दोस्तों दस नंबर प्रश्न की अवतल दर्पण में प्रतिबिंब किस प्रकार की बनती है, अवतल दर्पण में प्रतिबिंब किस प्रकार की बनती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वास्तविक एवं काल्पनिक। दोस्तों आपको याद करें अवतल दर्पण में प्रतिबिंब किस प्रकार की बनती है, तो वास्तविक एवं काल्पनिक, ठीक है। तो दस का सही आंसर, दस सही सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो आपको याद करें क्या, वास्तविक एवं काल्पनिक, ठीक है, अवतल दर्पण में प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करिए तो अगले प्रश्न यहाँ पे ग्यारह नंबर। दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दे और अपने दोस्तों में ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दे, साथ ही फेसबुक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करिए ताकि जो भी स्टूडेंट 2021 में एग्जाम देने वाला है वह भी अच्छे से तैयारी कर सके, अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर सके। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिए ताकि एक दूसरे की मदद से वह भी अच्छे अंक प्राप्त कर सकते, ठीक है। और दोस्तों चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा लें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो इसी प्रकार के मिलता रहे और साथ ही Bihar board की पल पल की खबरें आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री, ठीक है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में एक बेल आइकन उसको भी अलाउ कर ले। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। तो दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पे ग्यारह नंबर, एक अवतल दर्पण की वक्ता त्रिज्या 40 सेंटीमीटर है, उसकी फोकस दूरी क्या होगी। एक अवतल दर्पण की वक्ता त्रिज्या 40 सेंटीमीटर है, उसकी फोकस दूरी क्या होगी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, बीस सेंटीमीटर। तो दोस्तों आपको याद करना है बीस सेंटीमीटर, ठीक है। इसका भी सूत्र होता है तो आप वह भी सूत्र याद कर लें। आपको फिजिक्स की किताब में यह प्रश्न का आंसर भी और साथ में जो सूत्र पे यह प्रश्न है आपको अच्छे से पढ़ना होगा, समझना होगा, उसके बाद ही यह सब प्रश्न बन सकता है। एक तरह से माने तो जैसे मैथ है वैसे ही यह मान ले तो Science है, ठीक है। तो आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, ठीक है। अगली प्रश्न की बात करिए तो अगली प्रश्न यहाँ पे बारह नंबर। दोस्तों बारह नंबर प्रश्न की अवतल दर्पण के सामने वस्तु को कहाँ रखने पर प्रतिबिंब समान साइज का बनेगा। अवतल दर्पण के सामने वस्तु को कहाँ रखने पर प्रतिबिंब समान साइज का बनेगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, वक्ता केंद्र पर। तो दोस्तों आपको याद रखें कि अवतल दर्पण के सामने वस्तु कहाँ रखने पर प्रतिबिंब समान साइज का बनेगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वक्ता केंद्र पर। दोस्तों यह प्रश्न 2014 में पूछे गए हैं। दोस्तों अगले प्रश्न की बात करिए तो अगले प्रश्न स्क्रीन पे यहाँ पे किसी अवतल दर्पण की वक्ता त्रिज्या तीस सेंटीमीटर है, उसके नभ्यांतर का मान क्या होगा? किसी अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या 30 सेंटीमीटर है, उसके नभ्यांतर का मान क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी है 15 सेंटीमीटर। तो दोस्तों आपको याद करना है 15 सेंटीमीटर, ठीक है। और दोस्तों इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए आपको सबसे पहले जाना होगा चैनल पे। चैनल पे जाके आपको वीडियो के बाद आपको प्ले लिस्ट में जाना है, जो भी 2021 का प्रश्न है जितने भी आपको सभी विषय का वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से आप देख के और भी अच्छे तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। और अगले प्रश्न की बात करें तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जब प्रिज्म से किसी प्रकार के किरण का अपवर्तन होता है तो आपतित किरण एवं निर्गत किरण के बीच बने कोण क्या कहते हैं? जब प्रिज्म, प्रिज्म से किसी प्रकार किरण का अपवर्तन होता है तो आपतित किरण एवं निर्गत किरण के बीच बने कोण को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए दिया यहाँ पे विचलन कोण। तो दोस्तों आपको इतना याद रखना है कि जब प्रिज्म से किसी प्रकार की किरण अपवर्तन होता है तो आपतित, मतलब कि दोस्तों आपतित किरण एवं निर्गत किरण के बीच बने कोण को क्या कहते हैं? तो उसे विचलन कोण कहते हैं, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना है। दोस्तों यह प्रश्न भी 2014 में पूछे गए, तो उम्मीद जताई जा रही है कि यह भी प्रश्न 2021 में पूछे जा सकता है, तो आप इसे भी ध्यान से देख लें, ठीक है। और दोस्तों आप जो भी प्रश्न है उसे बार बार रिविजन करते रहे ताकि आपको याद करना भी नहीं पड़े। आप एक भी अगर पढ़ लेते हैं अच्छे से अच्छे से तो आपको यह सभी प्रश्न याद हो जाएगा, ठीक है। और बार बार आपको दो से तीन दिन पे आपको रिवीजन करना है, ठीक है। अगली प्रश्न की बात करिए तो अगली प्रश्न यहाँ पे पंद्रह नंबर। दोस्तों पंद्रह प्रश्न की निम्नलिखित में जल का अपवर्तनांक कौन सा है? दोस्तों ये भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे प्रश्न है कि जल का अपवर्तनांक कौन सा है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया, आपको सही आंसर का आपको गोला करना होगा एग्जाम में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, वन पॉइंट तीन तीन, ठीक है। तो आपको याद रखना जल का अपवर्तनांक होता है कितना, वन पॉइंट तीन तीन, ठीक है। अगली प्रश्न की बात करिए तो अगली प्रश्न यहाँ पे सोलह नंबर। तो दोस्तों सोलह नंबर प्रश्न की कार्तिक कोण के लिए अपवर्तन कोण का मान कितना होगा? कार्तिक कोण के लिए अपवर्तन कोण का मान कितना होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी कितना है, नब्बे डिग्री। तो आपको याद करना है नब्बे डिग्री इसका मान हो जाएगा, ठीक है। इसका मान कितना हो जाएगा, नब्बे डिग्री। अगली प्रश्न की बात करिए तो अगली प्रश्न यहाँ पे सत्रह नंबर, प्रकाश के पीछे लौटने की प्रक्रिया को कहते हैं। मतलब दोस्तों यहाँ पे प्रश्न है प्रकाश के पीछे लौटने की प्रक्रिया को कहते हैं। तो इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, प्रकाश का परावर्तन। दोस्तों आपको याद रखें कि प्रकाश की पीछे लौटने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, प्रकाश का परावर्तन, ठीक है। सत्रह का राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न की बात की तो अगले प्रश्न यहाँ पे अठारह नंबर। दोस्तों अठारह प्रश्न की प्रकाश के परावर्तन के दूसरे नियम में किसका मान समान होता है? प्रकाश के परावर्तन के दूसरे नियम में किसका मान समान होता है? तो इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आपतन कोण कॉमा परावर्तन कोण के बराबर होता है। तो दोस्तों आपको याद रखें कि प्रकाश के प्रकाश के परावर्तन के दूसरे नियम में किसका मान समान होता है? तो किसका मान समान होता है? तो आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, ठीक है। तो आपको याद है कि आपतन कोण परावर्तन कोण के क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करिए तो अगले प्रश्न यहाँ पे उन्नीस नंबर। दोस्तों उन्नीस नंबर प्रश्न है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं? दोस्तों यह प्रश्न तो बार बार पूछे जाते हैं। दोस्तों इस बार भी प्रश्न यह पूछे गए हैं, उन्नीस में पूछे गए, तो आप हो सकते हैं कि इक्कीस में भी पूछा जाए, इसलिए आप याद कर लिए। और याद करने वाला या कोई बात नहीं, प्रकाश के अपवर्तन पूछे या प्रकाश के परावर्तन पूछे, ठीक है, तो उसका दो ही होता है। तो आपको याद रखेंगे प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम नियम होते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, दो। तो आपको याद रखना है दो। यह देख सकते हैं स्क्रीन पे 2012, 2012, 2013, 2015, 2016 में यह प्रश्न पूछे गए हैं। अगली प्रश्न की बात करिए तो अगली प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पे, दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण का उपयोग या प्रयुक्त होता है, ठीक है। आपसे एग्जाम में पूछ दिया जाएगा कि दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण उपयोग होता है या प्रयुक्त होता है या प्रयोग होता है, ठीक है। तो आपको याद सीधा रखना है अवतल दर्पण, ठीक है। तो दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण का उपयोग होता है, तो अवतल दर्पण। यह प्रश्न 2011 2015 में पूछे गए हैं, ठीक है। और दोस्तों पहले तो 2018 से ही 50% ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने लगा है। पहले तो ये सब नहीं था, तो इतने ज़्यादा ऑब्जेक्टिव पे फोकस करना नहीं था। तो दोस्तों अब जो हो गया है 60 ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है, जिसमें से आपको 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न का आंसर देना होगा, ठीक है। अगर आप पचास परसेंट पचास परसेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सही आंसर देते हैं तो दोस्तों 50 मार्क्स तो आपको यही हो गया, ठीक है। और 50 मार्क्स में आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों सब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ें। अगर आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी वीडियो चाहिए तो कमेंट करिएगा, हम आपको वीडियो उपलब्ध कर देंगे चैनल पे, तो आप वहां से जाके भी देख सकते हैं, ठीक है। और अच्छे से तैयारी करना है तो चैनल को पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। और साथ ही Bihar board की भी पल पल की खबरें मिलता रहे बिल्कुल फ्री। Bihar board में क्या हुआ, कब क्या होगा, सारी जानकारी आपको मिलता रहेगा बिल्कुल फ्री, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है।
और दोस्तों स्क्रीन पे आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रश्न है इक्कीस नंबर, एक व्यक्ति समतल दर्पण की ओर चार मीटर पर सेकेंड की चाल से आ रहा है, ठीक है, और व्यक्ति को समतल दर्पण में बना अपना प्रतिबिंब किस चाल से आता हुआ प्रतीत होगा, ठीक है। तो यहाँ पे प्रश्न आपको फिर से एक बार देख लेते हैं कि एक व्यक्ति समतल दर्पण की ओर चार मीटर पर सेकेंड की चाल से आ रहा है और व्यक्ति को समतल दर्पण में बना अप-, अपना प्रतिबिंब किस चाल से आता हुआ प्रतीत होगा। तो इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, हम्म, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे है आठ मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे प्रश्न है कि एक व्यक्ति समतल दर्पण की ओर से चार मीटर पर सेकेंड की चाल से आ रहा है, लेकिन व्यक्ति को समतल दर्पण में बना अपना प्रतिबिंब किस चाल में आता हुआ प्रतीत होगा, तो आठ मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना है, ठीक है। अगली प्रश्न की बात करें तो अगली प्रश्न यहाँ पे बाईस नंबर, यदि किसी समतल दर्पण को चार डिग्री कोण से घुमा दिया जाए तो परावर्तित किरण घूम जाती है। यदि किसी द-, समतल दर्पण को चार डिग्री कोण से घुमा दिया जाए तो परावर्तित किरण घूम जाती है। तो इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आठ डिग्री, ठीक है। तो आपको याद रखना है आठ डिग्री, सीधे इसका दोगुना है, ठीक है। तो आपको क्या याद रखना है आठ डिग्री, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करें तो अगले प्रश्न यहाँ पे तेईस नंबर, दोस्तों तेईस नंबर प्रश्न है कि समतल दर्पण के द्वारा बने वस्तुओं के प्रतिबिंब होते हैं। समतल दर्पण के द्वारा बने वस्तुओं के वस्तुओं के प्रतिबिंब होते हैं। तो इसका राइट आंसर की हम बात करिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए काल्पनिक। दोस्तों यह प्रश्न स्क्रीन पे देख सकते हैं 2015 में पूछे गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्रश्न था कि समतल दर्पण के द्वारा बने वस्तुओं के प्रतिबिंब होते हैं, तो क्या होते हैं, काल्पनिक होते हैं, ठीक है। अगली प्रश्न यहाँ पे चौबीस नंबर देख सकते हैं स्क्रीन पे आपकी चौबीस नंबर प्रश्न है, एक व्यक्ति जिसकी लंबाई वन पॉइंट पाँच मीटर है को अपना संपूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए समतल दर्पण की न्यूनतम लंबाई होगी। दोस्तों यहाँ पे प्रश्न है कि एक व्यक्ति जिसकी लंबाई कितना है, ए वन पॉइंट फाइव मीटर है, ठीक है, और अपना संपूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए समतल दर्पण का न्यूनतम लंबाई होगा। तो दोस्तों इसका न्यूनतम लंबाई की बात करिए तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, जीरो पॉइंट सात पाँच मीटर, ठीक है। तो आप इससे पहले सॉल्व करके आप अपने नोटबुक पे देख सकते हैं, ठीक है। जिसका सही से मुझे नहीं पता है, इसको हम पहले कर लेते हैं, ठीक है। तो आपको हम इसका राइट आंसर लेकिन मेरे अंदाज से यही होगा, ठीक है, सी हो जाएगा जीरो पॉइंट सात पाँच मीटर, ठीक है। आपको यह प्रश्न में थोड़ा सा मुझे शक है तो आप जाके अपने बुक में भी देख सकते हैं इसका क्या राइट आंसर होगा, ठीक है। तो आप इसे भी मेरे अंदाज से तो सी ए हो जाएगा, ठीक है। तो आप ध्यान से इसे देख लें, जीरो पॉइंट सात पाँच मीटर होगा, ठीक है। एक व्यक्ति जिसकी लंबाई वन पॉइंट फाइव मीटर है को अपना संपूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए समतल दर्पण की न्यूनतम दूरी, न्यूनतम लंबाई होगी तो जीरो पॉइंट सात पाँच मीटर होगा, ठीक है। तो यही था आज के इस वीडियो में 24 प्रश्न, ठीक है, कुल 24 प्रश्न थे साइंस के। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ ही फेसबुक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि आपकी मदद से वे भी अच्छे तैयारी कर सके। जो विद्यार्थी, जो स्टूडेंट 2021 में class 10th का एग्जाम देने वाला है। और दोस्तों जितने भी प्रश्न हैं सभी काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, तो आप इसे भी याद कर ले। और दोस्तों और भी वीडियो देखना चाहते हैं सोशल साइंस हिंदी तो प्ले लिस्ट में उपलब्ध है, या आपको वीडियो पे क्लिक कर देना, वहाँ से भी जाके आप देख सकते हैं। और दोस्तों चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा के अलाउ कर ले ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मेल और नोटिफिकेशन के द्वारा मिलता रहे बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। जय हिंद, आप सभी का दिन शुभ हो।